नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome back to our own platform, myself Saloni Singh, your chemistry NEET UG mentor. की हाल चाल बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? So yes my dear students, ये है आपकी प्रचंड सीरीज जो लगातार आपको प्रोवाइड की जा रही है NEET 2024 को ध्यान में रख के। आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री का सिलेबस पूरा ssp प्लेटफॉर्म पे फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जा रहा है। जो भी बच्चे इन सीरीज़ को फॉलो करना चाहते हैं, मेक श्योर करें कि इससे प्रीवियस की सारी वीडियो लेक्चर्स देख कर आएँ। और अगर आपको नहीं पता चल रहा कि इन वीडियो लेक्चर्स को कैसे ढूंढना है, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगी। इससे प्रीवियस के सारे वीडियोस एक जगह बेटा NEET 2024 Chemistry की प्लेलिस्ट में है। आप सारे प्रीवियस के सारे बेसिक चैप्टर्स ऑलमोस्ट कवर हो चुके हैं, तो आप वो सारे वीडियो लेक्चर्स देख सकते हैं, अपने नोट्स बना सकते हैं। नोट्स बनाने के बाद कोई भी एक प्रैक्टिस बुक से एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करिए। कहीं पर भी दिक्कत आती है, ma'am is there for help on the Telegram. Telegram पे आपको सारे ये जितने भी सेशंस होते हैं ना, सारे PDFs, notes free of cost मिलते हैं बेटा। तो वहाँ पर भी जाकर आप TELEGRAM में जुड़ जाइए। TELEGRAM में जुड़ने का कोई चार्जेस नहीं है, वहाँ पर आपको लेटेस्ट सेशन की सारी अपडेट मिलती है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर आप TELEGRAM पे जुड़ने वाली लिंक को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जो ssp चैनल की लिंक है TELEGRAM की बच्चों, ठीक है। अब ये हो गई बेसिक बातें। ज़रा एक बार गो थ्रू करते हैं कि हमने प्रीवियस सेशन के अंदर क्या किया था। Let's have a quick recap. तो बच्चों, हमने प्रीवियस सेशन के अंदर जिन कॉन्सेप्ट पे फोकस किया था वो था स्टोइकियोमेट्रिक रिलेशंस, करेक्ट। मैंने आपको बताया था कि स्टोइकियोमेट्रिक रिलेशंस यानी कि किसी भी रिएक्टेंट को प्रोडक्ट से किस तरीके से आप रिलेट करते हो, इधर के कितने मोल्स कितने मोल्स प्रोडक्ट जनरेट कर रहा है, ये सारी बातें हमने डिस्कस की थी प्रीवियस सेशन के अंदर। इसके अलावा हमने एम्पेरिकल फॉर्मूला निकालना सीखा था, वेपर डेंसिटी के बारे में सीखा था and molar mass, empirical mass से मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना सीखा था। ये था हमारा प्रीवियस सेशन का क्विक रिकैप। अब जो हम आज के सेशन में कवर करने वाले हैं बेटा, वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, लास्ट टॉपिक है और वो आपको क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर नंबर टू सॉल्यूशंस में भी रिपीट होता है। लेकिन कुछ बेसिक चीज़ें जैसे कि स्टोइकियोमेट्रिक रिएजेंट्स के अंदर लिमिटिंग रिएजेंट कैसे फाइंड आउट करना है, ये चीज़ें हमने नहीं सीखी थी, तो हम उस पर एक बार फिर से फोकस कर लेते हैं। इससे पहले कि मैं शुरुआत करूं, मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूं कि जिस तरीके से आपको ये फ्री सेशंस यूट्यूब पे मिल रहे हैं बेटा, अगर आप उससे अपनी तैयारी नहीं कर पा रहे हो, कहीं ना कहीं आपकी प्रिपरेशन में डिसिप्लिन की कमी है, आपको लग रहा है कि हमारे डाउट सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, हमें लगातार एक मेंटोर के असिस्टेंस की ज़रूरत है, तो बेटा मैं और बाबा ssp physics, chemistry, even biology आपको प्रोवाइड कर रहे हैं अपने लाइव सेशंस के अंदर। ये लाइव सेशंस के अंदर आप वन टू वन इंटरेक्शन कर सकते हैं टीचर के साथ। ये sessions Monday to Friday conduct किए जाते हैं बेटा।
और ये स्पेशली आप लोगों के लिए बनाया गया है, आप जैसे बच्चों के लिए बनाया गया है जिनको फिजिक्स केमिस्ट्री बहुत ही ज़्यादा परेशान करती है, जिन्हें लगता है उसी की वजह से आपके neet के स्कोर्स डाउन हो रहे हैं, तो उन्हीं बच्चों के लिए ये सक्सेस मंत्रा बॉक्स है। और ये लाइव सेशंस लगातार चल रहे हैं, बैचेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं। कहाँ पर अगर आपको एनरोल करना है इन सेशंस के अंदर तो आप कहाँ पर जा सकते हो, class 24 एप्लीकेशन नीचे डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पर neet सेगमेंट में जाकर प्रहार बैच में एनरोल कर लीजिए, जहां पर मात्र सेवन नाइन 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 रुपीज़ में हम आपको physics, chemistry and botany, zoology सब प्रोवाइड कर रहे हैं, along with mock test, live session, DPP, doubt session and syllabus completion होने वाला दिसंबर तक। लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, पर्सनल टच दिया जाता है, मतलब जो जो होता है ना, मतलब ये समझ लीजिए आप वन टू वन मेरे से बात करके अपने डाउट सॉल्व कर रहे होंगे। तो अगर आपको लगता है कि आपको इन चीज़ों की आवश्यकता है, आपकी प्रिपरेशन में कहीं ना कहीं इन चीज़ों से आपको बूस्ट मिलेगी, जो कि मिलेगी ही। टीचर अगर आपको लगातार हेल्प करता है तो जो क्वेश्चन आपसे पाँच या छः या दस मिनट में सॉल्व हो रहा है वो आपको दो मिनट में पता चल जाएगा। आप अपना टाइम सेव कर पाओगे। सिलेबस वैसे भी बहुत ज़्यादा है, हंड्रेड चैप्टर का सिलेबस है बेटा, तो देख लीजिए जिनको इसकी आवश्यकता है वो एनरोल कर सकते हैं। जिन्हें लगता है कि नहीं मैम हम यूट्यूब से कर सकते हैं, वेल एंड गुड बेटा, यूट्यूब से पढ़ने वाले बच्चों के लिए हमारी सर्विस इसी तरीके से लगातार जारी रहेगी। लेकिन अगर आपको वन स्टेप अहेड जाना है तो हेल्प लेने से भी पीछे नहीं हटना है, ठीक है। चलिए तो फोकस करते हैं हमारे आज के सेशन पे। हमने जो प्रीवियस सेशन में किया था बेटा, वहां पर हमने लिमिटिंग रिएजेंट को कैसे ढूंढना है इस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया था, ठीक है। मैंने सिर्फ आपको एक स्टोइकियोमेट्रिक रिलेशन कैसे स्टैब्लिश करते हैं वही बातें सिखाई थी। अब हम लिमिटिंग रिएजेंट आइडेंटिफाई करना सीखेंगे बड़ी ही सिंपल सरल भाषा के अंदर। ये देखिए ज़रा ध्यान दीजिएगा, आपके पास यहाँ पर N two plus three H two है, यही एग्जाम्पल लूँगी मैं। ये दे रहा है बेटा आपको टू एन एच थ्री। अगर मैं मोल के टर्म्स में देखूं तो एक मोल नाइट्रोजन थ्री मोल हाइड्रोजन को यूटिलाइज करके टू मोल अमोनिया प्रोड्यूस कर रहा है, करेक्ट। अगर मान लीजिए मैंने रिएक्शन के अंदर आपको, सपोज मैं एक क्वेश्चन ही दे रही हूँ, अगर मान लीजिए कि मैंने एक रिस्पेक्टिव रिएक्शन के अंदर आपको दो मोल नाइट्रोजन दिया है और हाइड्रोजन भी दो मोल दिया है, ठीक है, तो लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है? जैसे कि आपकी ये खाने की थाली बच्चों, खाने की थाली में आपने मान लीजिए दो चपाती ले रखी है, दो चपाती को फिनिश करने के लिए आपको एक प्लेट सब्जी लगती है, ठीक है। दो चपाती को फिनिश करने के लिए आपको एक प्लेट सब्जी लगती है, बट अगर मान लीजिए कि आपकी सब्जी आधी प्लेट ही है बेटा, आपकी सब्जी आधी ही प्लेट है, तो क्या आप खाना पूरी तरीके से खा पाओगे? नहीं खा पाओगे। कौन पहले कंज्यूम हो जाएगा? प्लेट की जो सब्जी है वो पहले कंज्यूम हो जाएगी, और सब्जी खत्म है तो आप रोटी किसके साथ खाओगे? सिंपल सीधी सीधी भाषा में यही इसका मतलब होता है। यानी कि आपके खाने की प्रोसेस में सब्जी किसकी तरह एक्ट कर रही है बच्चों? लिमिटिंग रिएजेंट की तरह। और जो चपाती है वो किसकी तरह एक्ट कर रही है? एक्सेस रिएजेंट की तरह, जो ज़्यादा क्वांटिटी में है। मतलब सब्जी कंज्यूम हो गई उसके बाद भी रोटियां आपकी बच गई हैं, तो चपाती आपकी क्या हो गई? एक्सेस रिएजेंट। सब्जी क्या हो गई आपकी? Limiting reagent. वैसे ही इस रिएक्शन के अंदर आइडियली आपको पता है one mole nitrogen, one mole nitrogen three mole hydrogen को कंज्यूम करता है, करेक्ट। लेकिन अगर आपके पास दो मोल नाइट्रोजन है तो वो छः मोल हाइड्रोजन को कंज्यूम करेगा, करेक्ट। लेकिन हमारे रिएक्शन के अंदर हमें हाइड्रोजन सिर्फ दो ही मोल प्रोवाइड किया गया है और ज़रूरत कितने की है? दो मोल नाइट्रोजन के अगेंस्ट सिक्स मोल हाइड्रोजन की आवश्यकता है, ठीक है। छः मोल चाहिए, अवेलेबल सिर्फ दो मोल है बेटा, तो कौन पहले कंज्यूम हो जाएगा? हाइड्रोजन पहले कंज्यूम हो जाएगा। तो हाइड्रोजन क्या कहलाएगा इस रिएक्शन के अंदर, इस पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर हाइड्रोजन आपका लिमिटिंग रिएजेंट हो गया। जो भी रिएक्शन में पहले कंज्यूम हो जाए वो आपका लिमिटिंग रिएजेंट होता है, और जो भी आपका लिमिटिंग रिएजेंट होता है बेटा उसी बेसिस पर आप प्रोडक्ट की क्वांटिटी को प्रिडिक्ट करते हो। अगर मैं बोल रही हूँ कि क्वेश्चन था आपको दो mole nitrogen and two mole hydrogen is given, calculate the amount of, calculate the amount of ammonia produced, calculate the amount of ammonia produced, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन था। अब हमने कैलकुलेशन से ये तो पता लगा लिया कि जो हमारा हाइड्रोजन है छः मोल चाहिए, अवेलेबल सिर्फ दो मोल है, यानी कि हाइड्रोजन हमारा क्या हो गया बच्चों, H2 हमारा लिमिटिंग रिएजेंट है, N2 हमारा एक्सेस रिएजेंट है, करेक्ट। जो लिमिटिंग रिएजेंट होता है उसी के बेसिस पर प्रोडक्ट जनरेशन होगा, क्योंकि जब तक लिमिटिंग रिएजेंट है तब तक रिएक्शन चल रही है, लिमिटिंग रिएजेंट खत्म तो प्रोडक्ट फॉर्मेशन भी बंद हो जाएगा। तो प्रोडक्ट कितना बना, प्रोडक्ट कितनी क्वांटिटी में बना, ये आपके लिमिटिंग रिएजेंट पर डिपेंड करेगा। तो प्रोडक्ट की क्वांटिटी जब भी निकालनी हो उसे लिमिटिंग रिएजेंट से रिलेट करेंगे। कहने का मतलब ये है कि आइडियल कंडीशन में हमारा थ्री मोल हाइड्रोजन दो मोल अमोनिया कंज्यूम कर रहा है बेटा। तो अगर मान लीजिए Limiting Reagents हाइड्रोजन है और उसके दो ही मोल हमारे पास हैं, तो वो कितना अमोनिया जनरेट करेगा? Two into two divide by three, यानी four by three. Four by three mole of ammonia will be produced, correct है ना? Four by three mole of ammonia will be produced. अब calculate the amount of ammonia produced. अगर मुझे इसे ग्राम में कैलकुलेट करना है तो मैं इस पूरे रिएक्शन में क्या करूँगी बेटा, ध्यान से देखिएगा, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा है। मैं इस पूरे केस में क्या करूँगी, four by three mole of ammonia को, four by three mole of ammonia को बेटा मैं उसके मोलार मास से मल्टीप्लाई कर दूँगी। What is the molar mass of ammonia? Seventeen. Seventeen four ज़ा सिक्सटी एट, सिक्सटी एट divide by three, three to ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, सेवन एट टू बचा, ठीक है। अब इसके बाद आपने क्या करना है, तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन हो जाएगा, यानी twenty two point six gram ammonia produce होगा। इस तरीके से आपको किसी भी क्वेश्चन को अगर सॉल्व करना है और उसमें प्रोडक्ट की क्वांटिटी बतानी है और दोनों रिएक्टेंट के मोल्स या मास दे रखे हैं, तो आपको समझना होगा कि मैम अगर मुझे प्रोडक्ट की क्वांटिटी जनरेट करनी है तो पहले मुझे Limiting Reagents पता लगाना होगा और जो भी Limiting Reagents होगा उसी के हिसाब से प्रोडक्ट जनरेट होगा बच्चों। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हो गई, ठीक है। अच्छा, अब ऐसा ही एक और क्वेश्चन करते हैं। ये तो मैंने मोल्स के टर्म्स में किया, इसी चीज़ को आप मास के टर्म्स में भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए एक सवाल करते हैं। आपके पास थर्टी ग्राम नाइट्रोजन है, reacts with 90 gram hydrogen, 90 ग्राम की जगह 60 ग्राम कर देते हैं बेटा, ठीक है। 30 gram nitrogen reacts with 60 gram hydrogen, calculate amount of ammonia produced, ठीक है। इस तरीके से आपको क्वेश्चन दे रखा है। आप क्या करोगे, पहले आइडियल कंडीशन लिखोगे, एक balanced equation N two plus three H two gives two N H three. Equation आपकी सबसे पहले बैलेंस्ड होनी चाहिए। इक्वेशन लिखने के बाद उसे बैलेंस करने के बाद आइडियल कंडीशन के हिसाब से मास कितना है, फोर्टीन टू ज़ा twenty eight gram, twenty eight gram nitrogen छः ग्राम हाइड्रोजन को कंज्यूम करता है, सिंपल सिंपल भाषा में। तो अगर मेरे पास तीस ग्राम नाइट्रोजन है तो वो हाइड्रोजन कितना कंज्यूम करेगा, six into thirty divide by twenty eight, ठीक है। आप इसे टू से डिवाइड कर लीजिए, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, करेक्ट, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू फिफ्टीन ज़ा थर्टी, forty five by seven. Okay, तो ये कितना आ रहा है बेटा, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, अगेन थ्री रह गया आपके पास, थर्टी सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, यानी अप्रॉक्सीमेटली सिक्स पॉइंट फोर ग्राम के आसपास होगा। ठीक है, अब देखिए ज़रा क्वेश्चन के हिसाब से बेटा, मैंने ये देखा कि अगर मेरे पास 30 ग्राम नाइट्रोजन है तो वो अप्रॉक्सीमेटली 6.4 ग्राम हाइड्रोजन को कंज्यूम कर रहा है, बट क्वेश्चन में हमारे पास कितना हाइड्रोजन है, 60 ग्राम हाइड्रोजन है, यानी बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में हमारे पास हाइड्रोजन। ठीक है, 6.4 ग्राम ही चाहिए, हाइड्रोजन है 60 ग्राम, यानी हाइड्रोजन एक्चुअली यहाँ पर एक्सेस रिएजेंट हो जाएगा। बेटा हाइड्रोजन यहाँ पर किसकी तरह एक्ट करेगा, hydrogen is your excess reagent. कितने एक्सेस क्वांटिटी में है बेटा, कितने एक्सेस क्वांटिटी में है, तो ये 60 है और ये 6.4, 60 minus 6.4, that will be the quantity of hydrogen in excess quantity. ठीक है, यानी कि हमारा नाइट्रोजन Limiting Reagents है, तो according to the question nitrogen is your limiting reagent. अगर नाइट्रोजन Limiting Reagents है बेटा तो इसके हिसाब से अब हमें प्रोडक्ट जनरेट करना है। तो आइडियल कंडीशन में 28 ग्राम नाइट्रोजन 34 ग्राम अमोनिया देता है। 28 gram nitrogen produces 34 gram of ammonia, correct. तो अगर मेरे को क्वेश्चन में 30 ग्राम नाइट्रोजन दिया है तो वो कितना अमोनिया प्रोड्यूस करेगा, 34 into thirty divide by twenty eight, correct है ना? एकदम क्लियरली क्लियरली आपको सारी चीजें पता चल रही। फोर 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 थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू कैरी वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, एक ten, one zero two zero divide by twenty eight grams of ammonia. इस तरीके से जो भी आप Limiting Reagents कैलकुलेट करते हो उसके बेसिस पर आपको प्रोडक्ट की क्वांटिटी भी निकाल सकते हो। अगर कोई रिएजेंट एक्सेस है तो वो कितनी क्वांटिटी में एक्सेस है, Limiting Reagents कौन है, इस तरीके के क्वेश्चन बड़े ही सिंपल न्यूमेरिकल फॉर्म में आपको पूछे जाते हैं neet के पेपर के अंदर। ठीक है, ये बात हो गई बेटा। तो Limiting Reagents आई होप आपको एकदम क्लैरिटी के साथ समझ में आ गई है। अब क्योंकि हमें Limiting Reagents आ गई है तो अब हम बढ़ेंगे बच्चों कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स की तरफ, जो कि हमारे इस टॉपिक का आखिरी चैप्टर है। ठीक है, हाँ, जो कि हमारे चैप्टर का आखिरी टॉपिक है। सो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स की बात करते हैं। सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे परसेंटेज यील्ड। परसेंटेज यील्ड थोड़ा सा अलग टॉपिक है, उसके बाद कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स याद, अ, स्टार्ट करते हैं बेटा। परसेंटेज यील्ड जब भी निकालना है तो आपको ये देखना है कि एक्चुअल यील्ड कितनी आई है अपॉन थियरेटिकली यील्ड कितनी आनी चाहिए।
into hundred, correct. मान लीजिए कि मैं ये प्रीवियस क्वेश्चन की बात करती हूँ या इस क्वेश्चन की बात करती हूँ बेटा, आइडियली थियोरेटिकली यानी जो हमने कैलकुलेशन से सॉल्व किया इस क्वेश्चन के अंदर, तो हमें पता चला कि 22.6 ग्राम अमोनिया प्रोड्यूस होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारी थियोरेटिकल यील्ड है, 22.6 ग्राम ऑफ अमोनिया प्रोड्यूस होना चाहिए। बट आपको पता है कि किसी भी प्रोसेस की 100% एफिशिएंसी नहीं होती है। 22.6 ग्राम ये हमें न्यूमेरिकली वैल्यू मिली है, लेकिन आइडियली प्रोड्यूस कितना हो रहा है बेटा, 20 ग्राम प्रोड्यूस हो रहा है। तो परसेंटेज यील्ड कितना हुआ, तो एक्चुअल यील्ड जो आई है, जो एक्सपेरिमेंट करके आई है, यानी प्रोसेस को करके आई है, फैक्ट्री के अंदर प्रोड्यूस हुआ है अमोनिया, होना इतना चाहिए था, हुआ इतना है। There could be many there could be many reasons कि क्यों 100% एफिशिएंसी नहीं आती है, यानी थियोरेटिकल और एक्चुअल, एक्चुअल थियोरेटिकल और एक्चुअल यील्ड कभी भी मैच नहीं होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या निकाल सकते हैं, परसेंटेज यील्ड। किसी प्रोसेस की परसेंटेज यील्ड 70% होती है, किसी की 80% होती है, 100% यील्ड नहीं आती है। तो कहीं पे भी परसेंटेज यील्ड रिलेटेड क्वेश्चन हो तो आपको एक्चुअल यील्ड लेना है अपॉन थियोरेटिकल, यानी जो आपने कैलकुलेट किया है इंटू 100। एक्चुअल यील्ड यूजुअली आपको क्वेश्चन में दी होती है। तो ये हो गया आपका फॉर्मूला। अब कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में चलते हैं। तो सबसे पहला जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म होगा बेटा, उसकी बात करेंगे हम mass percentage. What is mass percentage my dear students? So basically mass of solute upon mass of solution into 100। अब मास परसेंटेज भी तीन तरीके से हम डिफाइन करते हैं, वेट बाय वेट परसेंटेज। अगर मैं वेट बाय वेट परसेंटेज ले रही हूँ तो यहाँ पर मास ऑफ सल्यूट ग्राम में होगा, मास ऑफ सोल्यूशन भी बेटा ग्राम में होगा। इसी तरीके से अगर मैं मास परसेंटेज ले रही हूँ but this time I am taking mass by volume, तो मैं क्या लूंगी ऊपर, मास ऑफ सल्यूट लूंगी, नीचे क्या लेंगे बेटा, volume of solution into 100। Understood? तो मास बाय वॉल्यूम में सल्यूट का मास और सोल्यूशन का वॉल्यूम इंटू 100, ऊपर वाला ग्राम में, नीचे वाला एमएल में into 100, that's it, correct. In the same way अगर मुझे mass percentage volume by volume के लिए कैलकुलेट करना है, यानी दोनों कंपोनेंट लिक्विड है मेरे, सपोज मैंने अल्कोहल को मिक्स किया है पानी के अंदर और उसका मुझे mass percentage volume by volume जानना है, तो मैं क्या करूंगी बेटा, volume of solute, volume of solute upon volume of solution into 100। एकदम आसान है।
सिर्फ ध्यान ये रखना है किसके रिस्पेक्ट में, वजन के रिस्पेक्ट में है, वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में है, तो उस हिसाब से आपको फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। बस इतना ही है। मास परसेंटेज पहली क्वांटिटी इज डन, करेक्ट। अब आ जाते हैं बच्चों दूसरी क्वांटिटी पे। दूसरी क्वांटिटी यानी कि मैं बात करने वाली हूँ हमारे कॉन्सेंट्रेशन टर्म की। दूसरा कॉन्सेंट्रेशन टर्म जो हम ले रहे हैं वो हर बच्चा शायद ना जानता हो, जो दसवीं से ग्यारहवीं में आया है और neet की तैयारी करने की सोच रहा है उसको नहीं पता होगा, लेकिन जो ड्रॉपर है, जो ट्वेल्थ में, उसे पता होगा बेटा। तो मोलारिटी, मोलारिटी को कैपिटल एम से डिनोट करते हैं। व्हाट इज मोलारिटी बेटा? Number of moles of solute dissolved in 1 litre of solution. अगर आपके पास एक लीटर पानी है, ये देखिए ये कंटेनर, इस कंटेनर के अंदर अगर आपके पास एक लीटर पानी है तो इस एक लीटर पानी के अंदर सल्यूट के कितने मोल्स हैं, यही आपको मोलारिटी देता है, ठीक है। मैथमेटिकली अगर मुझे एक्सप्रेस करना है तो molarity is equals to N by V and volume आपको लीटर में लेना है। मान लीजिए कहीं किसी क्वेश्चन में आपको मोलारिटी दे रखी है और वॉल्यूम दे रखा है बेटा, तो मोलारिटी को अगर आप वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नंबर ऑफ मोल्स मिल जाते हैं। बट ध्यान रखिएगा यहाँ पर वॉल्यूम आपका लीटर में होना चाहिए। अगर आपका वॉल्यूम एमएल में हो गया बेटा, तो मोलारिटी को जब आप वॉल्यूम इन एमएल से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो नंबर ऑफ मिलीमोल्स देता है। क्या देता है बच्चों? नंबर ऑफ मिलीमोल्स देता है। ये दोनों बातें बहुत काम की हैं, इसे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, हमने ये भी सीखा है कि number of moles is equals to weight upon weight of solute upon molar mass of solute into volume. अगर मैं एमएल में ले लूं तो ऊपर मुझे थाउजेंड मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, करेक्ट। ये भी एक फॉर्मूला हो गया बेटा। तो यहाँ पर जहां पर भी मैं बी लिख रही हूँ that is actually the number of moles of solute या वेट ऑफ सल्यूट या मोलार मास ऑफ सल्यूट। जो मोलारिटी की एसआई यूनिट है, एसआई यूनिट, इसे किस टर्म्स में एक्सप्रेस करते हैं बेटा? इसे एक्सप्रेस करते हैं मोल पर लीटर, या फिर आप इसे बोल सकते हो मोलार, या फिर इसे एम के टर्म्स में डिनोट किया जाता है। अब मान लीजिए किसी क्वेश्चन के अंदर हमारे पास पांच मोलार क्वांटिटी दे रखी है। क्या दी है बच्चों? पांच मोलार क्वांटिटी दे रखी है। तो पांच मोलार का मतलब क्या है? What do you mean by five molar? इस वैल्यू से आपको दो तीन बातें निकालनी आनी चाहिए। क्या दो तीन बातें हैं? पहला, अगर पांच मोलार का सोल्यूशन है यानी उसके अंदर number of moles of solute कितने होंगे बेटा? Number of moles of solute five mole होगा।
Number of moles of solute five litre, five mole होगा, और वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन कितना होगा? वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन वन लीटर होगा। समझ रहे हो? कहीं पे भी अगर फाइव मोल पर लीटर लिखा है, यानी पांच क्या है, नंबर ऑफ मोल्स है, एंड वॉल्यूम कितना हो जाएगा वहां पर, वन लीटर हो जाएगा। ये समझने वाली बातें हैं बेटा, ठीक है। तो मोलार कहीं पे भी दिया हो तो आपको पता चलना चाहिए कि वो volume of solution already given है, क्योंकि हम डेफिनेशन में ही बोल रहे हैं कि molarity is defined as number of moles of solute in one litre of solution, यानी कि वॉल्यूम यहाँ पर फिक्स्ड है। समझ रहे हो, वॉल्यूम यहाँ पर फिक्स्ड है। ओके, अगर वॉल्यूम चेंज करते हो तो उसके हिसाब से आपकी मोलैरिटी बदल जाती है, सीधी सी बात है, ठीक है। चलिए बेटा, अब एक होता है फॉर्मूला ऑफ मोलैरिटी या फिर डाइल्यूशन फॉर्मूला। डाइल्यूशन फॉर्मूला क्या होता है? डाइल्यूशन फॉर्मूला बेटा ध्यान से देखिए, ये आपका कंटेनर वन है, ये आपका कंटेनर टू है। मान लीजिए इस कंटेनर के अंदर आपने एक लीटर एच सी एल रख रखा है, ठीक है, जिसका कॉन्सेंट्रेशन है वन मोलार। तो एम वन कितना हो गया, वन मोलार, और वॉल्यूम we one कितना हो गया, वन लीटर, करेक्ट। अगर मुझे इस सोल्यूशन को दो लीटर बनाना है, यानी कि वॉल्यूम टू दो लीटर, कैसे बनाओगे? उसके अंदर वाटर ऐड करोगे। तो जब बेटा वाटर ऐड करके वॉल्यूम को दो लीटर करोगे तो मोलारिटी में क्या चेंज आएगा, इसी का नाम है डाइल्यूशन फॉर्मूला। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे, M one V one is equals to M two V two. What does it mean? Molarity before dilution, molarity after dilution. Molarity before dilution one थी, वॉल्यूम बेटा वन लीटर था। मोलैरिटी आफ्टर डाइल्यूशन हमें कैलकुलेट करनी है एक्स, वॉल्यूम टू लीटर हो गया, तो x will be equals to one by two, यानी कि मोलैरिटी जो नई आई वो कितनी हो जाएगी, पॉइंट फाइव मोलार, ठीक है। तो ये डाइल्यूशन फॉर्मूला इंपॉर्टेंट हो गया, इसको आपको याद रखना है। कई बार वॉल्यूम आपका एमएल में होता है तो आपको ध्यान रखना है यूनिट यार सेम रखनी है, ठीक है। अगर ये वॉल्यूम एमएल में लिया है तो इसको भी एमएल में लेना, अगर लीटर में लिया है तो दोनों को लीटर में लेना। और मोलारिटी इंटू वॉल्यूम करते हो और वॉल्यूम अगर लीटर में होता है तो वो नंबर ऑफ मोल्स देता है, ठीक है। और अगर एमएल में लेते हो तो नंबर ऑफ मिली मोल्स देता है। Got it? Hopefully it is clear.
एक और केस करते हैं, mass percentage, mass percentage and molarity में रिलेशन देख लेते हैं। ये काफ़ी जगह पर काम आता है क्योंकि काफ़ी केसेस में डेंसिटी और मास परसेंट दिया रहता है और मोलारिटी निकालनी होती है बेटा। तो molarity is equals to percentage into density into ten upon molar mass of substance, correct. यहाँ पे जो परसेंटेज लेंगे वो मास बाय मास परसेंटेज लोगे बेटा। तो मोलारिटी अगर आपको निकालनी है और आपके पास मास परसेंटेज है, डेंसिटी है, तो टेन से मल्टीप्लाई करिए और डिवाइड करिए मोलार मास ऑफ सल्यूट से, आपको मोलारिटी मिल जाएगी। ठीक है, ये एक फॉर्मूला हो गया। So my dear students, all in all molarity हमने कवर कर ली। अब तीसरी क्वांटिटी पे चलते हैं, that is molality. Molality को बच्चों स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात रह गई यहाँ पर बतानी, देखिए क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम इन्वॉल्व है बेटा और वॉल्यूम टेम्परेचर के साथ बदलता है, इसीलिए हम यहाँ पर एक स्टेटमेंट लिखेंगे, molarity changes with temperature. Molarity changes with temperature, correct. Molarity तापमान के साथ आपकी बदलती रहती है। अब मोलालिटी पे आ जाते हैं। What is molality? Number of moles of solute in one KG of solvent. वहां पर सल्यूट था, यहां पर सॉल्वेंट है। एक किलो सॉल्वेंट के अंदर कितना सल्यूट डिसॉल्व है या फिर कितना सल्यूट प्रेजेंट है, that is known as molality. इसकी एसआई यूनिट क्या होगी बेटा? एसआई यूनिट इसे एक्सप्रेस करते हैं मोल पर केजी के अंदर। किसके अंदर एक्सप्रेस करते हैं बेटा? मोल पर केजी के अंदर एक्सप्रेस करते हैं। ऑल्सो क्योंकि इसके अंदर वॉल्यूम इन्वॉल्व नहीं है तो it is independent of temperature, it is independent of temperature. ये टेम्परेचर पर बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, तो small m is equals to number of moles of solute upon weight of solvent in kgs, correct. अब मैं इसको और ट्रांसफॉर्म करके क्या लिख सकती हूँ? Number of moles of solute that is equals to weight of solute upon molar mass of solute into बच्चों weight of solvent. अगर मैंने इसे ग्राम में ले लिया तो ऊपर थाउजेंड मल्टीप्लाई हो जाना है। जहां पर भी मैं B लिख रही हूँ that means I am talking about solute, A लिख रही हूँ that means I am talking about simple simple solvent. Understood? ठीक है बेटा, तो ये फॉर्मूला हो गया। ये आप कहीं पे भी अप्लाई करो, आपके मोलालिटी के क्वेश्चन बड़े आराम से सॉल्व हो जाएंगे। अगर मैं बोल रही हूं कि मेरे पास फाइव मोलाल Five molal sugar present है, है ना, फाइव मोलाल शुगर सोल्यूशन प्रेजेंट है, शुगर सोल्यूशन प्रेजेंट है। तो इससे मुझे क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है बेटा? फाइव मोलाल यानी फाइव स्मॉल एम। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर सल्यूट के मोल्स दे रखे हैं। सल्यूट के मोल्स कितने हैं बेटा? फाइव मोल। और जो सॉल्वेंट होगा, पानी है अगर मान लो सॉल्वेंट, तो सॉल्वेंट कितना है? वन के जी। ठीक है, तो जो भी आपको कॉन्सेंट्रेशन टर्म दिया है उससे क्या इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है, सिर्फ अगर यही वैल्यू दी है तो आप इससे क्या-क्या निकाल सकते हो ये आपको पता होना चाहिए। आपको यहाँ से मोल्स पता चल गया बेटा, मोल्स पता है तो आप कई सारी चीजें निकाल सकते हो, वॉल्यूम निकाल सकते हो, आप मास निकाल सकते हो, आप particles, given number of particles निकाल सकते हो। तो मोल्स पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ठीक है, गॉट इट। तो दैट्स ऑल अबाउट मोलालिटी। अब फोर्थ क्वांटिटी पे चलते हैं बच्चों, and we are going to talk about one of a new term that is mole fraction. अब ये मोल फ्रैक्शन किस बला का नाम है बच्चों? तो मोल फ्रैक्शन को हम काई से डिनोट करते हैं बेटा। What is exactly mole fraction? So it is basically the ratio of number of one component, one component to the total number of, total number of moles present in the, present in the solution, correct? समझने की बात है, इसको इतना टेक्निकल ना करके हम एकदम सिंपल भाषा में समझने का प्रयास करते हैं बच्चों। ठीक है, मान लीजिए ये आपके पास एक कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर पानी भरा हुआ है। ठीक है, पानी भरा हुआ है बेटा, और इसके अंदर दो कंपोनेंट है, component A and component B. हमें हमेशा याद रखना है, भले ही आपने कितने भी कंपोनेंट मिक्स किए हैं, आप मान लीजिए आप infinite number of components mix कर रहे हैं, सबका मिला के ओवरऑल मोल फ्रैक्शन की वैल्यू कितनी आएगी? वन। दो कंपोनेंट मिलाया है तो कंपोनेंट ए का mole fraction plus component B का मोल फ्रैक्शन कितना होना चाहिए? वन। ओवरऑल मिक्सचर का मोल फ्रैक्शन आपका वन होना चाहिए। तीन कंपोनेंट मिलाए हैं तो भी वन, चार कंपोनेंट मिलाए तो भी वन, पांच कंपोनेंट, इन्फिनाइट नंबर मिलाया तो भी मोल फ्रैक्शन यानी ओवरऑल मिक्सचर का सम वन होगा। अब इस ओवरऑल मिक्सचर में हमारे पास ए के मोल्स होंगे और बी के मोल्स होंगे बेटा। तो अगर मुझे मोल फ्रैक्शन ऑफ ए निकालना है तो मैं क्या लूंगी, number of moles of A upon total number of moles. Total number of moles तो यहाँ पर दो ही कंपोनेंट है तो मैं N A and N B लूंगी। अगर तीन कंपोनेंट होते तो N A plus N B plus N C लेती, अगर इन्फिनाइट कंपोनेंट्स होते तो N A plus N B up to N N लेती, करेक्ट। तो यहाँ पर यूजुअली हम बाइनरी कंपोनेंट्स की ही बात करते हैं एनसीईआरटी लेवल पर, neet लेवल पर, ठीक है।
तो mole fraction of component A is equals to number of moles of A upon number of moles of A plus number of moles of B. इसको और कैसे लिख सकते हो? Weight of A upon weight of B, weight of A upon weight of B plus weight of B upon, अरे मोलार मास आएगा, ठीक है बच्चों, ये मोलार मास आएगा, वेट अपॉन मोलार मास होता है, तो weight upon weight of A upon molar mass of B, weight of A upon molar mass of A. इसको थोड़ा इरेज कर देंगे नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगी आपको। Molar mass of A, weight of B upon molar mass of B, ऐसे भी लिख सकते हो आप, सिंपल है, ठीक है। कई बार क्या होता है कि कैलकुलेशन बहुत ही बड़ी हो जाती है, तो हमें ये याद रखना है कि अगर काई ए का मेरे पास मोल फ्रैक्शन आ गया है तो काई बी निकालना है, तो chi B will be equals to one minus chi A, खत्म, ठीक है। ये शांति से काम कर लेना है, काम हो जाना है आपका, ठीक है। तो ये बात हो गई बेटा मोल फ्रैक्शन की। अब बढ़ते हैं पांचवी क्वांटिटी की तरफ, and that is parts per million. किसकी बात कर रहे हैं? पार्ट्स पर मिलियन। अब ये मास परसेंटेज जैसा ही है, बस थोड़ा सा फर्क है। पार्ट्स पर मिलियन को हम पीपीएम भी कहते हैं बच्चों। सो पीपीएम क्या है? यूजुअली जब भी सॉल्वेंट की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है, जैसे कि अगर मैं हवा की बात कर रही हूँ या फिर पानी की बात कर रही हूँ, इसके अंदर मुझे किसी एक पर्टिकुलर गैस का कॉन्सेंट्रेशन निकालना है, तो बेटा आपको अच्छे से पता है कि जो सॉल्वेंट है वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में और उसके अंदर वो कंपोनेंट बहुत ही ट्रेस क्वांटिटी में होगा, बहुत ही लेस क्वांटिटी में होगा। तो जब भी हमारे पास सोल्यूट बहुत ही लेस क्वांटिटी में होता है, सॉल्वेंट बहुत ही वास्ट क्वांटिटी में होता है, in that situation we are using parts per million. Pollutants की क्वांटिटी को मेजर करने के लिए हम पीपीएम का इस्तेमाल करते हैं, समझ रहे हो? ओके, तो यहाँ पर देखिए definition, when a solute is present in trace quantity, when a solute is present in trace quantity, then we are using ppm. And पूरा फॉर्मूला एग्जैक्टली मास परसेंटेज जैसा ही है, तो एक बार लिख लेते हैं बेटा। पार्ट्स पर मिलियन यानी ppm will be equals to mass of solute, mass of solute upon mass of solution. Mass percentage में इंटू टेन इंटू हंड्रेड करते थे, बस यहाँ पर इंटू टेन टू पावर सिक्स करना है। जब मिलियन हो तो टेन टू पावर सिक्स करना है, समझ गए? जब मास परसेंटेज हो तो इंटू हंड्रेड करना है, बस यही डिफरेंस है और इसमें कोई नई चीज नहीं करनी है। अंडरस्टूड बच्चों? I hope you got this concept. अब एक और बेहतरीन चीज दिखाती हूँ बच्चों, एक और बेहतरीन चीज दिखाती हूँ। कई बार क्वेश्चन मोलारिटी एंड मोलालिटी को रिलेट करके पूछा जाता है, तो मोलारिटी एंड मोलालिटी का हम रिलेशन याद ही कर लेते हैं ताकि हमारे कई सारे क्वेश्चन चुटकियों में सॉल्व हो जाएं।
ठीक है बेटा, तो molality is equals to molarity into thousand upon thousand into density minus molar mass, correct. ये क्या है आपका मोलार मास, ये क्या है आपकी डेंसिटी है। तो molality is equals to, molality is equals to molarity, ये क्या है molarity into hundred upon thousand into density minus molar mass. ये आप रिलेशन यूज कर सकते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट रिलेशन है। एक और रिलेशन बताती हूँ बेटा, molality is equals to mole fraction of component B upon one minus mole fraction of component B into thousand upon molar upon molality of A. ये भी यूज कर सकते हो आप, ठीक है। मोलालिटी बोल दिया, यहाँ पर लिख लीजिए काई बी क्या है, mole fraction of solute, mole fraction of solute and M A क्या है बेटा, M A is molar mass of solvent and chi A क्या होगा, मतलब अगर इसे काई बी के टर्म्स में लिखना चाहते हो तो काई बी के टर्म्स में, काई ए के टर्म्स में लिखना चाहते हैं तो ये हो जाएगा chi A upon one minus chi A into thousand upon M A. तो काई ए हो जाएगा मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट। आपके पास जो भी वैल्यू दी है उसके टर्म्स में आप ये रिलेशन को यूज करके अपनी न्यूमेरिकल्स को बहुत ही फास्ट सॉल्व कर सकते हो with in short duration, correct बच्चों। तो ये सारी चीजें हो गई, डाइल्यूशन लॉ भी हमने सीख लिया है, ऑल इन ऑल हमने सारी चीजें कवर कर ली है यहाँ पर। अब जो आखिरी कॉन्सेप्ट बचता है आप लोगों का वो है नॉर्मेलिटी, ठीक है बच्चों। अगला जो कॉन्सेप्ट आपका कॉन्सेंट्रेशन टर्म फिफ्थ के बाद सिक्स्थ होगा, दैट इज नॉर्मेलिटी। अब नॉर्मेलिटी को समझने के लिए हमें दो तीन बातें समझनी पड़ेगी। नॉर्मेलिटी को समझने के लिए बेटा पहले आपको पता होना चाहिए वैलेंसी फैक्टर किस बला का नाम है, है ना। वैलेंसी फैक्टर किसको कहते हैं बेटा, तो वैलेंसी फैक्टर यानी कि Z या फिर N फैक्टर। वैलेंसी फैक्टर यानी N फैक्टर। N फैक्टर क्या होता है, एन फैक्टर इस्तेमाल होता है बेटा इक्विवेलेंट मास निकालने के लिए। इक्विवेलेंट मास को हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं। Equivalent mass is equals to molecular mass upon N factor होता है। तो पहले हमें वैलेंसी फैक्टर निकालना तो आना चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको सल्फ्यूरिक एसिड का इक्विवेलेंट मास निकालना है बेटा, ठीक है। तो मुझे पता है सल्फ्यूरिक एसिड का मोलार मास 98 होता है। अब एन फैक्टर कितना होगा, तो ये एसिड है बेटा, एसिड कितने H प्लस दे सकता है या कितने OH माइनस आयन कंज्यूम करता है खुद के लिए, वो उसका एन फैक्टर हो जाएगा। तो ये दो H प्लस दे रहा है, एन फैक्टर इसका टू हो जाएगा। तो इसका जो इक्विवेलेंट वेट हो जाएगा बच्चों सल्फ्यूरिक एसिड के लिए वो कितना आएगा, 49। अंडरस्टूड? ओके, तो जब नॉर्मेलिटी निकालते हो तो what is exactly normality? Normality is defined as number of gram equivalents of number of gram equivalents of solute in 1 litre of solution. ठीक है, नॉर्मेलिटी मतलब number of gram equivalents of solute in 1 litre of solution. अब देखो बेटा, यहाँ पर normality is equals to number of gram equivalent लिख रहे हो upon volume of solution in litres, correct, और वॉल्यूम 1 लीटर ले रहे हो, तो ये तो कोई दिक्कत नहीं है। बट ये नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट होता क्या है मैम, है ना? तो बेटा number of gram equivalent that is equals to mass of any substance in grams. Mass of substance, जो भी आप सब्सटेंस ले रहे हो उसका मास आपको ग्राम में लेना है, डिवाइड बाय उसका इक्विवेलेंट मास करना होता है, डिवाइड बाय उसका इक्विवेलेंट मास करना होता है, यानी कि ई। अब मैं इसको इस फॉर्मूला में पुट करती हूँ इस वैल्यू को, ठीक है। तो normality is equals to number of gram equivalent, यानी कि यहाँ पर जो मास ऑफ सब्सटेंस होगा वो एक्चुअली वेट होगा, वेट ऑफ सल्यूट होगा basically. Weight of solute into thousand upon equivalent weight into volume ML में ले लिया। तो इस तरीके से आप चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो। अब कितने स्टेप्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। पहले आपको नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट पता होना चाहिए। Number of gram equivalent is equals to mass of substance upon equivalent mass. अगर आपके पास ग्राम इक्विवेलेंट की वैल्यू है और किसी सब्सटेंस का इक्विवेलेंट मास है, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो सब्सटेंस का मास मिल जाएगा, ठीक है बेटा। पर इक्विवेलेंट मास कैसे निकालते हैं? Equivalent mass is equals to molecular mass upon N factor. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बच्चों को इन चीजों में कंफ्यूजन होती है, क्लैरिटी ही नहीं है। नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट अलग चीज है, इक्विवेलेंट मास अलग चीज है, एंड वैलेंसी फैक्टर अलग चीज है, तीनों अलग अलग चीजें हैं। नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट निकालने के लिए सब्सटेंस के मास को इक्विवेलेंट मास से डिवाइड करना होता है, इक्विवेलेंट मास निकालने के लिए मॉलिक्यूलर मास को एन फैक्टर से डिवाइड करना होता है। अब पूरा मुद्दा ही यही है कि मैम एन फैक्टर कैसे निकालूं मैं, है ना। अगर बेटा आपको एन फैक्टर निकालना है, यानी कि वैलेंसी फैक्टर निकालना सीखना है, तो अगर आपके पास एसिड है तो उसकी बेसिसिटी कितनी है, यानी वो कितने H प्लस दे सकता है और कितने OH माइनस आयन कंज्यूम कर सकता है। अगर सल्फ्यूरिक एसिड है तो एन फैक्टर टू हो जाएगा, HCl है तो एन फैक्टर वन हो जाएगा, ठीक है, एकदम आसान आसान। ओके, अगर आपके पास बेस है तो बेस की एसिडिटी कितनी है, यानी कि वो कितने OH माइनस आयन देता है और बदले में OH माइनस आयन कितने देता है, तो जितने देगा उतने H प्लस कंज्यूम करेगा, ठीक है। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास MgOH होल ट्वाइस है, MgOH होल ट्वाइस दो OH देगा तो इसका एन फैक्टर हो जाएगा टू बेटा। AlOH whole thrice N factor इसका थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो बेस का एन फैक्टर तो वो कितने OH माइनस आयन देगा, एसिड का एन फैक्टर वो कितने H प्लस देगा। तीसरा केस आ जाते हैं, अगर मान लीजिए आपके पास कोई मेटल है तो मेटल की जो वैलेंसी होगी वही उसका एन फैक्टर होगा। जैसे कि एल्यूमिनियम दिया है तो एल्यूमिनियम का अगर मुझे इक्विवेलेंट वेट निकालना है तो मैं क्या करूंगी, उसका मोलार मास लिखूंगी सत्ताईस और एल्यूमिनियम की वैलेंसी होती है थ्री, करेक्ट। अगर कैल्शियम दिया है तो कैल्शियम का मास लिखूंगी अपॉन उसकी वैलेंसी लिखूंगी टू। अब चौथे पर आ जाते हैं, अगर आपको कोई आयन दिया है, जैसे कि आपको दिया है Fe two plus ion, तो आपने क्या करना है, Fe का जो मास होगा 56 अपॉन जो भी उसका चार्ज दिया होगा वही उसका एन फैक्टर होगा, तो 56 डिवाइड बाय टू, करेक्ट। तो आयन के केस में जो भी मास होगा डिवाइड बाय जो भी उसके ऊपर चार्ज दिया होगा वो आपको प्लेस करके एन फैक्टर निकालना है। पांचवे पर आ जाते हैं, अगर आपके पास सॉल्ट है बेटा तो सॉल्ट में किसके ऊपर मैक्सिमम चार्ज है, जैसे कि NaCl है तो दोनों की plus one minus one valency है तो इनका एन फैक्टर कितना हो जाएगा वन, करेक्ट। अगर आपके पास MgCl2 है, ठीक है, तो इसका प्लस टू माइनस वन, इसका भी एन फैक्टर कितना हो जाएगा टू, जिसका हाईएस्ट है वो लोगे। लेकिन कुछ केसेस कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, जैसे आपके पास है Al2SO4 whole thrice, तो यहाँ पर आपको साफ साफ दिख रहा है बेटा कि एल्यूमिनियम की प्लस, प्लस थ्री वैलेंसी और इसकी माइनस टू है, ठीक है। जब वैलेंसीज दोनों की डिफरेंट हो तब आपने क्या करना है, वैलेंसीज का एलसीएम ले लेना है। क्या लेना है, एलसीएम ले लोगे। थ्री और टू का एलसीएम क्या आ जाएगा सिक्स, तो इनका एन फैक्टर कितना हो जाएगा सिक्स, ठीक है। इस तरीके से आप अलग-अलग केसेस के लिए, चाहे वो एसिड हो, बेस हो, मेटल हो, सॉल्ट हो, आयन हो, उसका एन फैक्टर निकाल सकते हो। ऑल्सो कुछ रिएक्शंस होती है, जैसे कि छठा केस करवाती हूँ, कुछ रिएक्शंस होती है जिसे हम रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। वहां पर आपको क्या देखना होता है कि इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज कितना हुआ है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास कॉपर सल्फेट है, ठीक है, CuSO4 zinc से रिएक्ट करके क्या दे रहा है बेटा, ZnSO4 plus Cu, correct. अब इस रिएक्शन के अंदर जो चेंज है ऑक्सीडेशन नंबर में, कॉपर प्लस टू से जीरो जा रहा है और जिंक जीरो से प्लस टू जा रहा है, यानी इस रिएक्शन के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज हो रहा है, जिंक दो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है और कॉपर दो इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है। तो ऐसे केसेस में एन फैक्टर कितना हो जाएगा? टू। यानी कितने इलेक्ट्रॉन गेन या लॉस हो रहे हैं या कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं उसके रिस्पेक्ट में एन फैक्टर निकलता है, अगर आपको कोई रेडॉक्स रिएक्शन दे रखी है तो। तो बेसिकली मुझे पूरा मुद्दा क्लियर हो गया कि अगर मुझे एन फैक्टर निकालना है तो मैं कैसे कैसे निकाल सकती हूँ। एक बार एन फैक्टर निकल गया बेटा तो फिर मैं उससे क्या निकल सक, निकाल सकती हूँ? इक्विवेलेंट मास। इक्विवेलेंट मास निकालने के लिए मुझे मॉलिक्यूलर मास अपॉन जो भी वैलेंसी फैक्टर है एन, उससे उसको डिवाइड करना पड़ेगा। अगर मेरे पास इक्विवेलेंट मास है तो मैं क्या निकाल सकती हूँ? Number of gram equivalents. Number of gram equivalents निकालने के लिए मुझे क्या लेना पड़ेगा? Mass upon equivalent weight of that substance. जो भी मास दिया है क्वेश्चन के अंदर अपॉन उसका इक्विवेलेंट वेट लोगे तो आपको उसका क्या मिल जाएगा? Number of gram equivalents. Also मुझे पता है normality is equals to number of gram equivalents upon volume in litres. तो अगर मान लीजिए आपको नॉर्मेलिटी दी है तो नॉर्मेलिटी को अगर मैं वॉल्यूम इन लीटर से मल्टीप्लाई करती हूं तो मुझे ऐसे ही नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट मिल जाता है, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए आपने वॉल्यूम एमएल में ले रखा है तो यहां पर आपको मिलेगा नंबर ऑफ मिलीग्राम इक्विवेलेंट्स। तो इन टर्म्स का मतलब अगर आपको क्लियर है तो आप क्वेश्चंस को इजीली समझ पाओगे बेटा, बिना समझे ये क्वेश्चंस होंगे नहीं। और अगर आपको यही नहीं पता है कि ग्राम इक्विवेलेंट क्या होता है, मिलीग्राम इक्विवेलेंट क्या होता है, नॉर्मेलिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करके मैं नंबर ऑफ मिलीग्राम इक्विवेलेंट या ग्राम इक्विवेलेंट निकाल सकता हूँ, ग्राम इक्विवेलेंट से मैं इक्विवेलेंट वेट निकाल सकता हूँ, and vice versa case, and valency factor का इस्तेमाल। ओवरऑल आपको पूरा क्लियर कट आइडिया होना चाहिए क्या कैसे हो रहा है, वैलेंसी फैक्टर कैसे निकालना है, तो उसके भी पांच तरीके हैं, ठीक है। मजा आ रहा है, समझ आ रहा है, सारी बातें क्लियर हो रही है, फॉर्मूला सारे अपनी नोटबुक्स में लिख लेना, करेक्ट? ओके बेटा, तो ये चीजें हो गई। अब एक बार आपने नॉर्मेलिटी आ गया तो हमें पता है कि इसके अंदर भी हमारे पास क्या होता है, डाइल्यूशन फॉर्मूला। डाइल्यूशन फॉर्मूला क्या कहता है कि अगर आपके पास डाइल्यूट करने से पहले नॉर्मेलिटी N1 थी और वॉल्यूम V1 है, तो डाइल्यूट करने के बाद डेफिनेटली वॉल्यूम V2 होगा, बट नई नॉर्मेलिटी क्या होगी, N2। तो N1 V1 is equals to N2 V2। Also normality और मोलारिटी में क्या रिलेशन है, नॉर्मेलिटी एंड मोलारिटी का क्या रिलेशन है बेटा, तो normality is equals to molarity into N factor. ये एन फैक्टर कौन सा वाला फैक्टर है बेटा आपका, वैलेंसी फैक्टर है। तो normality is equals to molarity into valency factor. यानी अगर मैं यहां पर लिखना चाहती हूँ इसे मोलारिटी के टर्म्स में, मैं तो इसे कैसे लिखूंगी, एन को मैं क्या लिख सकती हूँ, N one M one V one, और एन टू को क्या लिख, ये बड़े वाले एन टू को क्या लिख सकती हूँ, valency factor into molarity into volume of two.
I hope you got this one as well. तो बच्चों ये यहाँ तक हमारे सारे फॉर्मूलेज जितने पॉसिबल हैं इस चैप्टर के हमने सारे कवर कर लिए हैं, सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को कवर कर लिया है। जहां जहां पर बच्चे के क्वेश्चन में दिक्कत होती है, ये देखो ये जो नॉर्मेलिटी वाला कॉन्सेप्ट है यहाँ पर भी काम आता है, रेडॉक्स के अंदर भी काम आता है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के दौरान भी आपको काम आएगा जब आप फैराडेज सेकेंड लॉ करोगे। तो इन मुद्दों को बहुत अच्छे से दिमाग में फिट ही कर लेना है, बिल्कुल कुछ भी नहीं छोड़ना है। ये मुझे कैसे पता चला बच्चों को इसमें कंफ्यूजन है, जो बच्चे पेड बैच में आते हैं उनका जो रिस्पॉन्स था उससे पता चल जाता है। बेटा जब आप रेगुलर सेशंस अटेंड करते हो तो मैम को पता चल जाता है कि यार बच्चे को ये चीज़ आ रही है, ये चीज़ नहीं आ रही है। तो मैंने ये रियलाइज़ किया कि बच्चों को कहीं ना कहीं ये equivalent mass, gram equivalent, gram equivalent, milli equivalent, ये सब टर्म्स में बहुत कंफ्यूजन है। और वैलेंसी फैक्टर कैसे निकालते हैं उसमें भी बहुत कंफ्यूजन है। और एक बार ये चीज़ें सॉल्व हो गई उसके बाद न्यूमेरिकल में दिक्कत आती है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, आज के आज ही इनके न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेने हैं, जितने पॉसिबल हो सके उतने सॉल्व करिए, आपका उतना क्लैरिटी बिल्डअप होगा। अगर नहीं कर पा रहे हो, दिक्कत आ रही है, आपको लग रहा है मेरे से क्वेश्चंस नहीं सॉल्व हो पा रहे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं बेटा ऑलरेडी पेड बैचेस में एनरोल होके हमारे साथ पढ़ ही रहे हैं, उनके साथ हम न्यूमेरिकल सॉल्व कर ही रहे हैं। आपको भी अगर इसकी नीड लगती है आ जाइए, साथ में कर लेंगे, अभी भी देर नहीं हुई है। Mole Concept अपने आप में एक बहुत बेसिक एंड इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सो मेक श्योर करिए कि अगर आपको हेल्प की जरूरत है, seek the help of your teachers और योर एल्डर्स। जहां पर भी आप फंसते हो, एक क्वेश्चन में अगर आप पांच मिनट से ज्यादा टाइम वेस्ट करते हो, समझ जाओ कि वो आपके जीवन का डाउट है। आप टाइम बर्बाद मत करिए। किसी भी क्वेश्चन को चार से पांच मिनट से ऊपर लग रहा है उसे एज अ डाउट मार्क करके अपने टीचर से, रिस्पेक्टिव टीचर, ऑफलाइन ऑनलाइन, जिसको भी आपने मेंटोर बना के रखा है उससे पूछ के कंफर्म करिए। टाइम वेस्ट करना नहीं है, टाइम बहुत ही कीमती है। फॉर्मूलाज को लगातार रिवाइज करिए और इन फॉर्मूलाज की फॉर्मूला शीट बना लीजिए। That was it what I wanted to say. ये सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे TELEGRAM पे, ssp के TELEGRAM पे जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। और एक और बात, नीचे इस फैमिली का हिस्सा बन जाइए, क्योंकि अब जो हम शुरू करने वाले हैं वो है बेटा GOC, जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। बहुत ही धमाकेदार सेशन आने वाला है, तो अगर आप उसे मिस आउट नहीं करना चाहते हैं तो please make sure to be the part of this family. And इसके लिए आपको करना पड़ेगा लाइक, शेयर और subscribe to all those students who need these content in a clear format, एकदम क्लैरिटी के साथ जो समझाए ना वो आपका मेंटोर होना चाहिए। एंड आई थिंक कि हम ये चीज़ कर पा रहे हैं आपके लिए। अगर कर पा रहे हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपका एक एक कमेंट बच्चों मोटिवेशन की तरह एक्ट करता है। So on that positive note, thank you so much. Will meet you soon in the next session. Till then take care, love you all, bye bye बच्चों, बाय बाय, टेक केयर।